हाय गाइस मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लेना। गाइस देखिए, अदित की स्टोरी ने shehnaaz के हेटर्स का मुंह बंद कर दिया है। एक तरह से कहें तो सिद्धार्थ की फैमिली का ही जवाब आया है और ये सिर्फ shehnaaz के हेटर्स के लिए है। जी हाँ, क्योंकि ये जो लोग हैं अपने आप को फैन बोलते हैं, ये फैन कम हैं और ये shehnaaz के हेटर्स ज़्यादा हैं। जी हाँ गाइस, देखिए आप सभी जानते हैं जब से हैबिट सॉन्ग आया है शहनाज को पता नहीं क्या क्या बोला जा रहा है, क्योंकि उन्होंने sidnaaz के सॉन्ग को पूरा किया, सिद्धार्थ के प्रोजेक्ट को पूरा किया और कहें तो sidnaaz की आखिरी याद को पूरा किया। जी हाँ, फैंस के लिए तो ये sidnaaz की आखिरी याद है ना गाइस। सो गाइस, इस गाने के बाद लोग कहने लगे कि भाई ये तो बिजनेस है, ट्रिब्यूट नहीं है, शहनाज को इस तरह से एक्ट नहीं करना चाहिए था, क्या एक्टिंग करके दिखा रही है, क्या रोना धोना लगा रखा है, उसे सिंपैथी चाहिए, सब पता नहीं क्या क्या, ये बिजनेस है, पैसा कमा रही है सिद्धार्थ के नाम पर, ये सब। उसके बाद गाइस ये लोग ये भी कहने लगे कि सिद्धार्थ की फैमिली का कोई सपोर्ट नहीं है, वो बिल्कुल नहीं चाहते होंगे कि सिद्धार्थ के सॉन्ग को इस तरह से पूरा किया जाए या सिद्धार्थ के नाम को इस तरह से यूज़ किया जाए। क्योंकि गाइस जब ये गाना रिलीज़ हुआ था अदित ने भी कोई स्टोरी पोस्ट नहीं की थी पहले दिन। अदरवाइज ऐसा होता है जब भी सिद्धार्थ का कोई भी प्रोजेक्ट आता था अदित ही भी पोस्ट करते थे। अब देखिए सिद्धार्थ की फैमिली में से तो कोई सोशल मीडिया पर है नहीं कि वो कोई जवाब दें या शहनाज के लिए सपोर्ट दिखाएं। तो इन हेटर्स का कहना था कि देखिए अदित का भी कोई पोस्ट नहीं आया है क्योंकि सिद्धार्थ की फैमिली ऐसा नहीं चाहती थी। क्योंकि गाइज एक तरह से सिद्धार्थ की फैमिली का हिस्सा ही है अदित भी, वो हमेशा साथ रहे हैं और अब भी उन्हीं की फैमिली के साथ हैं। लेकिन क्या हुआ उसके बाद अदित ने एक पोस्ट किया भी, उस गाने का लिंक जो है अपनी स्टोरी में डाला, लेकिन उसे तुरंत डिलीट कर दिया। और इसके बाद तो लोग और ज़्यादा कहने लगे कि देखिए इसने तो शेयर भी किया था लेकिन फैमिली ने मना करा होगा या ऑब्जेक्शन हुआ होगा या इन लोगों को पसंद नहीं है, फैमिली को बिल्कुल पसंद नहीं है। सो गाइस अब हुआ क्या, अदित ने कल शाम एक स्टोरी और पोस्ट करी और बाकायदा उसमें पूरा मतलब वीडियो भी है, पूरा नहीं छोटा सा वीडियो भी है जिसमें शहनाज सिद्धार्थ दोनों हैं और गाने को अच्छे से प्रमोट करा और लिखा भी कि जरूर देखें, मस्ट वॉच। जी हाँ, सो गाइज ये जवाब है उन लोगों के लिए जो ये कह रहे थे कि सिद्धार्थ की फैमिली का सपोर्ट नहीं है, क्योंकि इन लोगों का कहना था कि उन्हें सिर्फ अदित की बात पर ही भरोसा है, अदिति सबसे करीब थे सिद्धार्थ के जो सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं। जी हाँ, अदित ने अब तक कोई पोस्ट नहीं किया था सिद्धार्थ के जाने के बाद, पहला पोस्ट उन्होंने ये गाने के लिए किया। जी हाँ, और जब अब उन्होंने स्टोरी पोस्ट कर दी है और इस तरह से कैप्शन लिखा है तो लोगों के मुंह बंद हो गए हैं और कुछ कहने लायक नहीं बचा है। जी हाँ, प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लेना। Thank you guys.